नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Haryana ka Mausam समाचार की ताज़ा बुलेटिन में। मौसम विभाग ने देर शाम ताज़ा अपडेट जारी की है। तो Haryana में फिर से होगी बारिश, मौसम विभाग ने बड़ी जानकारी दे दी है। आइए जानते हैं मौसम जानकारी। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। तो Haryana में एक दिन की धूप से पारा चढ़ने लगा है। तो बता दें कि 24 घंटे में दिन के अधिकतम तापमान में 6.5 डिग्री तक की बढ़ोतरी देखी गई है। हिसार का तापमान 14.5 डिग्री से बढ़कर के अब 21 डिग्री तक पहुंच चुका है। बता दें कि प्रदेश के अन्य जिलों का भी यही हाल देखने को मिला है। तो सभी जिलों में दिन के तापमान में बढ़ोतरी भी दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने बताया है कि पहाड़ों में एक्टिव हो रहे हैं पश्चिमी विक्षोभ के असर से यह बदलाव देखने को मिलने लगा है। अब 30 और 31 जनवरी से राज्य के अधिकांश जिलों में बादल छाएंगे और 1 फरवरी को Haryana में कई जिलों में बारिश के आसार बन रहे हैं। तो बता दें कि मौसम विभाग के जो विशेषज्ञ हैं उन्होंने बताया है कि 31 जनवरी की रात से हिमालय पर ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव शुरू होगा। इससे पंजाब के करीब साइक्लोनिक सर्कुलेशन भी विकसित होने की संभावना है। अरब सागर से दक्षिण पश्चिमी हवाएं और बंगाल की खाड़ी से पूर्वी हवाएं इस प्रणाली को नमी देंगी, जिससे सिस्टम सक्रिय होगा। 1 फरवरी को पूरे दिन Haryana, चंडीगढ़ के कई हिस्सों में बादलवाई बढ़ेगी। गरज के साथ कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। बारिश के दौरान दिन के तापमान में भी 3 और 4 फरवरी को कमी आएगी। कोल्ड डे की स्थिति कुछ स्थानों पर लौट सकती है। मौसम विभाग ने बताया है कि Haryana के इन जिलों में सुबह शाम छाएगा कोहरा। तो Haryana के अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, सोनीपत, पानीपत के अलावा पंचकुला, यमुनानगर, सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद में ऑरेंज और महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, मेवात, पलवल, फरीदाबाद, रोहतक, भिवानी, चरखी दादरी में सुबह शाम हल्का कोहरा छाएगा। साथ ही कुछ जिलों में कोल्ड डे जैसे हालात बने रहेंगे। चंडीगढ़ मौसम विभाग की ओर से इन शहरों में कोहरे को लेकर के ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। तो ये है मौसम जानकारी। लगातार मौसम अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।